हेलो एवरीवन, आज हम एक और ज़्यादा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में अंडरस्टैंड करेंगे। लास्ट टाइम हमने मैटर के बारे में पढ़ाई करी थी। सो, अब आज हम इसी मैटर को चेंज करेंगे एक मैटर से दूसरे मैटर की तरफ, मतलब एक स्टेट ऑफ मैटर से दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में हम कन्वर्ट करेंगे। हमने क्लासिफिकेशन में पढ़ा था सॉलिड, लिक्विड और गैसेस। तो आज हम आज के टॉपिक में सॉलिड्स को लिक्विड में, लिक्विड को गैस में, या फिर दोबारा सॉलिड में, दोबारा लिक्विड में, ऐसे हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो हमारे टॉपिक का नाम हुआ change of state of matter. हम मैटर के स्टेट को चेंज करने वाले हैं, ठीक है। सबसे हम इजी से मेथड से चलेंगे, एग्जांपल्स देते हुए चलेंगे सो that कि सबको अच्छे से समझ में आता रहे, ठीक है। जब भी हम मैटर को की स्टेट को हमने चेंज करना है तो हम दो तरीके से आसानी से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। एक तरीका है कि अगर हम उसका टेम्परेचर ही कम कर दें या बढ़ा दें उस ऑब्जेक्ट का, तो वो उसका स्टेट भी चेंज हो जाएगा। चलो हम सबसे पहले आइस के बारे में अंडरस्टैंड करते हैं। सबको पता होगा जो आइस होती है वो तो सॉलिड स्टेट ऑफ मैटर होता है, ठीक है। ये सॉलिड है बिल्कुल, ओके। तो अब हमें पता है कि जो बर्फ है हमारी वो हमारे फ्रीजर में रहती है वहां पे, क्योंकि उसका जो टेम्परेचर होता है, मैंने ध्यान दीजिएगा मैंने एक वर्ड यूज किया है टेम्परेचर, तापमान, ठीक है। तो उसका जो टेम्परेचर होता है वो जीरो डिग्री से कम रखते हैं हम यूजुअली अपने फ्रीजर में, जैसे माइनस पंद्रह डिग्री होता है, माइनस चौबीस डिग्री होता है, ठीक है। तो इतना हमने इसको टेम्परेचर में रखा है ताकि वो बर्फ हमारी जमी रहे, पिघले ना, ठीक है। बट हम उसी बर्फ को जब बाहर निकालते हैं, हमने उसको यूज करना है तो हम उसमें फ्रीजर से बाहर निकालते हैं। थोड़ी देर बाद हम क्या देखते हैं कि वो जो बर्फ है जो हम हाथ में अपने ले सकते हैं, वो जो सॉलिड है वो तो पानी पानी बन गया बिल्कुल, ठीक है। क्योंकि जो हमारे यूजुअली जहां हम रहते हैं वहां पे जो टेम्परेचर है वो दस डिग्री पंद्रह डिग्री, गर्मियों में तो बहुत ही ज्यादा होता है, पच्चीस डिग्री फिफ्टी डिग्री तक भी पहुंच जाता है। तो वो जो पानी का जो हमने एक चीज समझा है कि बर्फ एक टेम्परेचर में अच्छे से रह पाती है, मतलब तापमान में अच्छे से रह पाती है, और कुछ तापमान में वो किसी और चीज में बदल जाती है। तो यहाँ पे हमारा हुआ है चेंज। सो यहाँ से हमारा फर्स्ट, हमारा पहला टॉपिक मिल गया है कि हम कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं, हम कैसे बदल सकते हैं बाय चेंजिंग द टेम्परेचर। हम अपने टेम्परेचर को बदल कर, या कि हम अपने तापमान को, उस पर्टिकुलर तापमान का जो भी उस ऑब्जेक्ट का तापमान होगा हम उसको अगर बदल देंगे तो हम एक स्टेट ऑफ मैटर से दूसरे स्टेट ऑफ मैटर तक आसानी से पहुँच सकते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं दूसरा तरीका। ठीक है, घबराइए नहीं, हम इस पे बहुत सारी डिटेल पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। अभी तो सिर्फ मैं टॉपिक का ना नाम लिख रही हूँ, उससे क्या होगा कि आपको थोड़े से दो तरीके समझ में आ जाएँगे, फिर हम अच्छे से एक करके डिफाइन करके समझेंगे। ठीक है, दूसरा तरीका क्या है कि अगर हमने समझा है कि ये जो आइस है, ये जो बर्फ है हमारी, ये एक साथ है, इसके जो पार्टिकल्स हैं जो हमने लास्ट क्लास में भी पढ़ा था कि ये बहुत पास पास होते हैं, इनके बीच में स्पेस बहुत कम होता है, और जो पानी है उनके जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े से दूर होते हैं, उनके बीच में स्पेस ज्यादा होता है। अगर मैंने इन पार्टिकल्स के जो बीच में स्पेस है, इन स्पेस को कम कर दिया, कम कर दिया तो वो बन जाएँगे दोबारा बर्फ, मतलब वो सॉलिड बन जाएँगे। अब मैं इनको कम कैसे करूँगी? अगर मैं बाहर से प्रेशर दूँगी, अगर मैं इनको धक्का मारूँगी कि आप एक साथ हो जाओ, सारे पार्टिकल्स आसपास आ जाओ, धक्का मारूँगी, प्रेशर लगाऊँगी, तो तब भी ये पार्टिकल्स आसपास इकट्ठे हो जाएँगे। तो अगर इकट्ठे हो गए, स्पेस कम हो गया, तो वो क्या बन गए? वो बन गए सॉलिड। तो हमारा ये दूसरा तरीका बनकर आ गया है बाय चेंजिंग द प्रेशर। अगर हम प्रेशर लगाएँ या कम करें तो हमारा स्टेट ऑफ मैटर भी चेंज हो सकता है। ठीक है, तो ये हमारे दो तरीके हैं जिनसे हमने समझे हैं। अब हम इन तरीकों के बारे में और समझेंगे एक एक करके। तो चलो सब अपनी अपनी हेडिंग्स लिख लीजिए स्टूडेंट्स। हमारा फर्स्ट तरीका हम समझने जा रहे हैं बाय चेंजिंग द टेम्परेचर। अभी हम तापमान को बदलेंगे हर एक ऑब्जेक्ट के, सो that कि वो कभी सॉलिड बन जाए, कभी लिक्विड बन जाए और कभी गैस बन जाए। और सबसे इजी एग्जांपल तो आप सबको समझ में ही आ गया होगा, बर्फ, पानी और भाप, वाटर वेपर। ठीक है, तो ये तीन चीजें तो सबको समझ में आ गई हैं अभी तक। अब हम बस इन्हीं को ही टेम-, इन तीनों के ही टेम्परेचर को बढ़ाएँगे और कम करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम टेम्परेचर को ही समझ लेते हैं कि टेम्परेचर क्या है। ठीक है, टेम्परेचर हमारा वो तापमान होता है उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का, उस चीज का तापमान होता है। ठीक है, उसको हम ज्यादातर जो हम सबसे मोस्ट कॉमन जो हम, अ, यूनिट लगाते हैं वो है डिग्री सेल्सियस। ठीक है, बहुत सारी होती है, डिग्री फ़ारेनहाइट भी होती है, केल्विन भी होती है, लेकिन हम ज्यादातर यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं डिग्री सेल्सियस का। ठीक है, तो एक कॉमन यूनिट भी हम समझ लेते हैं। अगर किसी चीज का तापमान है, टेम्परेचर है 0 डिग्री सेल्सियस, तो अगर मुझे उसको केल्विन में लिखना है, केल्विन यूनिट में लिखना है, तो उसको मैं 273 के बराबर लिख दूँगी।
ठीक है। और अगर किसी चीज का तापमान है 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, तो उसको मैं क्या करूँगी, मुझे पता है कि 0 डिग्री सेल्सियस 273 केल्विन के बराबर होता है, तो 100 क्या होगा, बस मुझे ऐड करना है, ठीक है, हम ऐड कर देंगे और यहाँ पे हमारा बन जाएगा 373 केल्विन। तो ये बस एक यूनिट है, जैसे हम डिस्टेंस को भी मेजर करते हैं, हमें अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है, जैसे आपके स्कूल और आपके घर में जो डिस्टेंस है वो 5 किलोमीटर का है, तो आप क्या तो यूनिट लगा देते हो तो 5 लिखते हो। अगर इसी यूनिट को मेरे को मीटर में कन्वर्ट करना है तो मैं 5000 मीटर लिख दूँगी, क्योंकि हमें पता है 1 kilometre is equals to 1000 metre, ठीक है। इसी तरीके से सेंटीमीटर होता है, मीटर होता है, तो ये सारे जो डिस्टेंस के यूनिट हैं, तो ये सारे हो गए हैं हमारे टेम्परेचर के यूनिट, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट और केल्विन। तो ज्यादातर आप कहीं के भी टेम्परेचर देखोगे ना, आप अखबार भी अगर पढ़ते हो, न्यूज़पेपर भी पढ़ते हो, तो रोज का टेम्परेचर लिखा आता है, तो वो ज्यादातर सेल्सियस में ही लिखा आता है, ठीक है। तो ये तो हमने थोड़ा सा टेम्परेचर के बारे में बात कर लिया। अब हम आगे चलते हैं और अब हम पढ़ते हैं थोड़ा सा और कि हम कैसे इन सारे, अ, तापमान को बदलेंगे, इन सब चीजों को, ठीक है। तो हम ये जरूर याद रखना सारे स्टूडेंट्स कि सॉलिड, लिक्विड, गैस है, ये हमारे तीन स्टेट ऑफ मैटर हैं। तो हम सबसे पहले समझने वाले हैं सॉलिड टू लिक्विड। तो आप लिख लीजिए अपनी अपनी नोटबुक्स में हेडिंग कि हम टेम्परेचर बदलने वाले हैं, ऐसा टेम्परेचर बदलेंगे कि सॉलिड स्टेट से वो कन्वर्ट हो जाएगी चीज, लिक्विड में बदल जाएगी, ठीक है। अब वो कैसे बदलेगी अब हम समझते हैं। हमने क्या पढ़ा था लास्ट क्लास में, हमने पढ़ा था कि सॉलिड के पार्टिकल्स बहुत पास-पास होते हैं और उनके बीच में स्पेस बहुत कम होता है, ठीक है। तो अगर इनके स्पेस में बीच में पार्टिकल्स के बीच में स्पेस जो कम होता है, तो मतलब हमें इनके स्पेस को बढ़ाना है, तभी तो वो लिक्विड बनेगा। क्यों? क्योंकि जो लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़े दूर दूर होते हैं, उनके बीच में होता है स्पेस, ठीक है। अब अगर उनके बीच में स्पेस होना है तो मतलब हम यहाँ पे टेम्परेचर को बढ़ाएँगे, वो जितना बढ़ाएँगे उनके बीच में उतना ज्यादा ही स्पेस बनेगा, स्पेस बनेगा तो वो दूर दूर फैलेंगे आपस में सारे पार्टिकल्स और वो फैलकर कन्वर्ट हो जाएँगे लिक्विड में। तो मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ टेम्परेचर को बढ़ाया है, इंक्रीज किया है टेम्परेचर को, ठीक है। तो आप ये सब लिख सकते हो। अगर आपको सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे। फिर मैंने आपको बोला था कि वो पार्टिकल दूर दूर फैलने लगेंगे, मूव होने लगेंगे, और मूव होने लगेंगे मतलब जो काइनेटिक एनर्जी है वो भी बढ़ने लगेगी, क्योंकि इन सारे पार्टिकल्स को स्पेस मिलेगा, जगह मिलेगी इधर उधर दूसरी जगह जाने के लिए। और अगर ये एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं सारे पार्टिकल्स, तो मतलब क्या हुआ, इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, एक दूसरे को, अ, फ्रेंडशिप जो निभा रहे हैं, वो भी थोड़ी दूर दूर हो जाएगी। तो मतलब इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो कम हो जाएगा और उस कम होने की वजह से ये इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। ठीक है, तो इसी तरीके से वो सॉलिड में कन्वर्ट, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आप ये दोनों पॉइंट्स लिख सकते हैं। ठीक है, अब इस एक प्रोसेस भी होता है, उस प्रोसेस का नाम आता है मेल्टिंग। जैसे हम बर्फ को पिघलाते हैं, पिघलाने को हम बोलते हैं मेल्ट करना, तो वहीं से ही हमारा प्रोसेस बनकर आ गया है। सॉलिड को जब हम लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं मेल्टिंग। ठीक है, और इसी वजह से अब एक प्रॉपर टेम्परेचर होगा ना, उस तापमान में ही वो सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होगा, उस तापमान को हम बोलेंगे मेल्टिंग पॉइंट, कि जहाँ से वो पिघलना शुरू हो रहा है। वो ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे जो सॉलिड है वो पिघल रही है, मेल्ट हो रही है, क्योंकि वो क्या बन जाए, टू बिकम लिक्विड। वो अगर लिक्विड बन जाएगा तो वो बन रहा है हमारा मेल्टिंग पॉइंट। जैसे हमने बर्फ ली थी, बर्फ को हमने बाहर निकाला तो वो क्या बन गया, वो बन गया पानी, है ना। तो वो पानी बन गया, मतलब हमने उसके टेम्परेचर को बढ़ा दिया था। ब-, फ्रीजर में हमारे, अ, कम टेम्परेचर होता है, जीरो से कम होता है, और बाहर हमारा दस डिग्री, पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री होता है, मतलब हमने टेम्परेचर को बढ़ा दिया, जिसकी वजह से जो बर्फ है वो धीरे-धीरे करके पिघल गई, तो वो हमारा मेल्टिंग पॉइंट बन जाएगा। ठीक है, तो ये सबको, अ, होपफुली फर्स्ट प्रोसेस समझ में आ गया होगा, सॉलिड टू लिक्विड मेल्टिंग। ठीक है, आगे चले, अब हम पढ़ते हैं हमारा दूसरा प्रोसेस, जहाँ पे हमारी दूसरी स्टेट ऑफ मैटर कन्वर्ट होगी। अभी तक हमने सॉलिड टू लिक्विड पढ़ा है, अब हम दूसरा पढ़ते हैं। दूसरा हम पढ़ते हैं, अब हम उसी पानी को जो बर्फ पानी में कन्वर्ट हुई थी, उस पानी को हम बदलेंगे गैस में। ठीक है, तो अभी तक हम चले वापस पार्टिकल्स को देखते हैं। अभी तक हमारे जो पार्टिकल्स थे ना वो पानी के, वो इतने दूर दूर थे, उनके बीच में इतना इतना स्पेस था। ठीक है, अब हमें इसी स्पेस को क्या करना है, और बढ़ाना है, और बढ़ाएँगे तभी तो वो गैस बन जाएँगे, है ना। तो अगर हम और ज्यादा टेम्परेचर को बढ़ा देंगे, मतलब और ज्यादा पार्टिकल्स को बोलेंगे कि हमें इनमें और स्पेस चाहिए, और दूर दूर चले जाओ, तो मतलब हमें उनको और टेम्परेचर देना पड़ेगा। तो लिख लीजिए सब, जब हम और गर्माहट देंगे, ऑन हीटिंग, अब दोबारा उसी पानी को हम हीट करेंगे और उस हीट करने की वजह से क्या होगा कि जो काइनेटिक एनर्जी है, मतलब स्पेस बढ़ जाएगी और जितनी स्पेस बढ़ेगी वो उतनी दूर दूर फैल जाएँगे, तो काइनेटिक एनर्जी जो है वो बढ़ जाएगी। और वो अगर वो बढ़ गई, काइनेटिक एनर्जी हाई हो गई, बढ़ गई, तो हमारा वो गैस में कन्वर्ट हो जाएगा और इसकी वजह से लिक्विड से कोई भी चीज गैस में आ जाएगी। ठीक है, तो हमें कुछ नहीं करना, बस एक चीज ध्यान रखनी है, जब सॉलिड से लिक्विड में जाएँगे तब भी टेम्परेचर को बढ़ाना है, लिक्विड से गैस में जाएँगे तब भी हमें टेम्परेचर को बढ़ाना है, ताकि उन पार्टिकल्स के बीच में स्पेस बन जाए और स्पेस बनेगी तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी और वो जितना उतना दूर दूर पार्टिकल्स चले जाएँगे। ठीक है, तो अभी तक हमने सॉलिड को लिक्विड में जो पढ़ा था वो हमने पढ़ा था मेल्टिंग। ठीक है, अब लिक्विड को गैस में भी तो हम कर रहे हैं, तो लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करने को हम बोलते हैं बॉइलिंग, उबालना। हम पानी को उबालते हैं ना, तो जब भी हम गैस पे स्टोव पर पानी को उबालते हैं तो वो क्या बन जाते हैं, वो बन जाते हैं भाप, और वो भाप है हमारे वाटर वेपर। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं बॉइलिंग। तो लिक्विड स्टेट से जब गैस स्टेट में कोई भी चीज आती है तो उसको हम बॉइलिंग कहते हैं। ठीक है, अब इसी तरीके से हमारा एक पॉइंट भी होता है अलग-अलग चीजें को, जरूरी नहीं है हम पानी ही उबाल रह-, अ, उबाल रहे हैं, बहुत सारे लिक्विड होते हैं, हमें उनको भी उबालने की जरूरत होती है। हर लिक्विड का अपना अपना Boiling Point है। Boiling Point का मतलब होता है ऐसा टेम्परेचर, ऐसा तापमान जब लिक्विड जो है वो उबलना शुरू करेगा, स्टार्ट करेगा। ठीक है, वो स्टार्ट करेगा और वो वेपर स्टेट में कन्वर्ट करेगा। उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को हम बोलेंगे, आप सब यहाँ लिख सकते हो टेम्परेचर। पॉइंट को आप ऐसे याद रख सकते हो कि हम टेम्परेचर की बात कर रहे हैं और वो आ गया हमारा Boiling Point. ठीक है, तो ये हमारा बन गया सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से गैस। अभी तक हमने दो प्रोसेस पढ़े हैं, तो अभी तक हम समझ में आ गया है मेल्टिंग और बॉइलिंग। ठीक है, अब हमें यही स्टोरी को पीछे की तरफ वापस जाना है, हमारे तो ये स्टोरी बनी है अभी तक। ठीक है, हम आगे आ रहे हैं, अब हमें इसी को ही पीछे लेके जाना है। अब हम गैस से लिक्विड की तरफ आने वाले हैं। अगर हम गैस से लिक्विड की तरफ आने वाले हैं तो मतलब पार्टिकल्स को हमें क्या बोलना है कि आप थोड़े पास-पास आ जाइए, आपस में फ्रेंडशिप कर लीजिए, काइनेटिक एनर्जी को थोड़ा कम करिए, अपनी मूवमेंट को थोड़ा कम करिए और थोड़े पार्टिकल्स पास-पास आ जाइए। तो यहाँ से हमारा जो है थर्ड प्रोसेस बन गया, सब लिख लीजिए। अब हम कन्वर्ट करने वाले हैं गैस को लिक्विड में, ठीक है। तो अब हमें जब हमने लिक्विड को गैस में करना था तो हमने टेम्परेचर को बढ़ाया था, इंक्रीज किया था। अब क्या करेंगे, हमें पास पास लाना है, तो अब हम उनको कूल करेंगे, हम करेंगे ठंडा, क्योंकि हम चाहते हैं कि जितनी हमने उसको शक्ति दी है दूर दूर जाने की, उतनी शक्ति हम उनसे वापस ले लें और वो पास पास पार्टिकल्स आ जाएं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे कूल डाउन। तो ये सब लिख लीजिए स्टूडेंट्स। सो अगर हम गैस को कूल करेंगे या फिर स्टीम, पानी भाप बनाई थी ना हमने, उस स्टीम को अगर हम कूल करेंगे तो उससे क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी, सब लिख लीजिए, काइनेटिक एनर्जी जो है वो भी कम हो जाएगी, लोअर हो जाएगी, और जिसकी वजह से वो वापस अपनी जगह पर आ जाएंगे, क्लोज आ जाएंगे, और क्या बन जाएगा, लिक्विड। जो पार्टिकल्स हैं वो वापस अपनी अपनी जगह पर आ जाएंगे, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, हमने भाप को कन्वर्ट कर दिया, कूल करके, ठंडा करके हमने उसको कन्वर्ट कर दिया है लिक्विड में, ठीक है। अब आपने बारिश देखी होगी, बारिश कैसे होती है, बादलों में से आती है ना। बादलों में से भी कैसे आती है, बादल तो हमारे भाप से बनते हैं, ठीक है। तो हम उसी बादल को, जो हमारे गैस हैं, हम उसको पानी में बना रहे हैं, वाटर में बना रहे हैं, लिक्विड में बना रहे हैं। तो उस पर्टिकुलर प्रोसेस को, जैसे हमने मेल्टिंग और बॉइलिंग पढ़ा है, वैसे ही अब हम दूसरा प्रोसेस नेक्स्ट पढ़ेंगे, जो हम गैस को लिक्विड में कन्वर्ट कर रहा है, उसको हम बोलेंगे Condesation. तो सब लिख लीजिए, Condesation एक ऐसा प्रोसेस है जब कूल डाउन करके गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये एक ऐसा टेम्परेचर है जिस वजह से गैस लिक्विड में कम हो जाएगी और बदल जाएगी, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया तीसरा पॉइंट। अभी भी हमारी जर्नी खत्म नहीं हुई है। अब हमें कहाँ जाना है, हमें और ठंडा करना है। जो पानी हमने लिया, अब जो पानी आ गया हमारे पास, हमें तो उसको जमाना है, ठंडा करना है, क्योंकि हमें तो चाहिए बर्फ, हमें चाहिए सॉलिड। तो अब हम क्या करते हैं, हम पानी बाहर से निकालते हैं, टैप से उठाते हैं, निकालते हैं, और अब हम उसको कहाँ रख देंगे, हम रख देंगे उसको फ्रीजर में जमाने के लिए, ठीक है। तो यहां से आ गया हमारा फोर्थ पॉइंट, जब हम पानी को या किसी लिक्विड को सॉलिड में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो लिक्विड टू सॉलिड, सब लिख लीजिए। अब नेक्स्ट हेडिंग, तो सबको समझ में आ ही गया होगा कि जब हम गैस से लिक्विड में आए तो हमने कूल किया, अब वही पानी को हमें जमाना है, सॉलिड में लाना है, तो हम और ज्यादा कूल करेंगे। हम चाहते हैं कि लिक्विड के पार्टिकल्स और पास-पास आ जाएं, क्योंकि उनकी काइनेटिक एनर्जी को हमें अब और भी कम करना है। वो जो मूव कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह, उनको हमें कंट्रोल करना है, उनको हमें कम करना है, तभी वो एक जगह पर टिक पाएंगे और उनके बीच में स्पेस हमें कम करना है। तो आप लिख लीजिए, अब हम इसको फर्दर कूल करेंगे और ठंडा करेंगे और टेम्परेचर को हम कम करेंगे। सो आप लिख लीजिए, कूल करना मतलब लोअरिंग द टेम्परेचर, तापमान को हम कम करेंगे। ठीक है, तो उससे क्या होगा, जो पार्टिकल्स के जो काइनेटिक एनर्जी है वो भी कम हो जाएगी, मूव होने की जो स्पेस है वो हम उसी को ही कम कर देंगे, तो वो वापस अपनी जगह पर आकर बैठ जाएंगे, सारे पार्टिकल्स हमारे सॉलिड के बन जाएंगे। ठीक है, तो ये तो हमारा हो गया लिक्विड से सॉलिड। अब ये हमने जमाया है, हमने बर्फ जमाई है, हम ये बोलते हैं ना, तो उस जमाने को हम बोलते हैं साइंस में फ्रीजिंग। तो सब लिख लीजिए, एक ऐसा फिनोमिनन, एक ऐसा प्रोसेस जहां पे लिक्विड सब्सटेंस कन्वर्ट हो जाता है सॉलिड में, तो उस प्रोसेस को हम बोलेंगे फ्रीजिंग। ठीक है, तो जैसे हमारा मेल्टिंग पॉइंट होता है, Boiling Point होता है, इसी तरीके से हमारा एक फ्रीजिंग पॉइंट भी होता है। ठीक है, वो फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, ऐसा टेम्परेचर, जब भी पॉइंट की बात आएगी तो आप समझ जाइए कि हम एक टेम्परेचर की बात कर रहे हैं। ऐसा टेम्परेचर जहां पे स्टेट ऑफ सब्सटेंस जो है वो बदल जाता है लिक्विड से गैस में, तो जमाने वाले टेम्परेचर को हम बोलेंगे फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, I hope यहां तक सबको समझ में आ गया है। ठीक है, तो चलो अब हम और आगे चलते हैं। अब कुछ इनको एनर्जी मिल रही है, इनको ताकत मिल रही है, इनको हिम्मत मिल रही है सारे पार्टिकल्स को पास आने की, दूर जाने की, है ना, सो that कि जो वह पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस कम हो, या कभी कभार हम चाहते हैं कि उनके बीच में स्पेस बन जाए तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते हैं, गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो वो कभी कभार क्या होता है, उनको ना एनर्जी हम और देते हैं, एक ताकत और देते हैं। जब हम टेम्परेचर बढ़ा रहे थे, जैसे हमने गर्मी दी, तो हम क्या कर रहे थे, हम हीट जब कर रहे थे तो हम इनको और पार्टिकल्स को अलग से भी एनर्जी दे रहे थे, और वो एनर्जी ये अपने पास ना छुपा के रखते हैं ये सारे पार्टिकल्स। तो अब हम उस एनर्जी की भी बात करते हैं।
उस एनर्जी का नाम है Latent Heat. अभी तक हम जितना भी हमने डिस्कस किया है, अभी तक हम सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर के नाम पे ही कन्वर्ट कर रहे हैं एक स्टेट ऑफ मैटर से दूसरे स्टेट ऑफ मैटर तक। सॉलिड, लिक्विड, गैस, हमने पहले टेम्परेचर को बढ़ाया, फिर टेम्परेचर को हमने कम कर दिया, ठीक है। और अब हम बात कर रहे हैं एक्स्ट्रा एनर्जी की कि भाई और कैसे इनको एनर्जी मिलती है। वो ऐसे मिलती है, लेटेंट का मतलब होता है हिडन, हिडन का मतलब होता है छुपा हुआ, ठीक है, हाइड, हाइड कर जाना, छुप जाना, ठीक है। तो ये एक ऐसी एनर्जी होती है या फिर हीट होती है, ठीक है, गर्माहट होती है, जिस वजह से ये जो पार्टिकल्स हैं हमारे स्टेट ऑफ मैटर के, हमारे सॉलिड के, हमारे लिक्विड के, हमारे गैस के, ये या तो अपनी तरफ ये भाप को, ये अपनी हीट को, गर्माहट को अपनी तरफ ले लेते हैं या फिर ये बाहर निकाल देते हैं। या तो ये अपनी तरफ एब्जॉर्ब कर लेते हैं या फिर वो बाहर निकाल देते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि वो बदल जाए दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में, ठीक है। तो Latent Heat एक ऐसी छुपी हुई हीट है जो वो एनर्जी को लेकर या तो वो अपनी तरफ ले लेते हैं उस हीट को, उस गर्माहट को, उस एनर्जी को यूज करते हैं सो that कि वो बदल पाए दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में। दो तरीके की Latent Heat हम पढ़ेंगे। तो पहली हम पढ़ते हैं Latent Heat of fusion. सब लिख लीजिए, Latent Heat of fusion. जब भी वर्ड फ्यूजन लिखा आए आपने समझ जाना है हम सॉलिड को कन्वर्ट कर रहे हैं लिक्विड में। मतलब हम एग्जाम्पल के नाम पे बताती हूँ, बर्फ को हम जब पानी में कन्वर्ट कर रहे हैं तो बर्फ को तो अपनी तरफ बहुत सारी एनर्जी चाहिए, एनर्जी या फिर गर्माहट चाहिए, टेम्परेचर हम बढ़ाएँगे तभी वो पानी में कन्वर्ट होगा। तो Latent Heat of fusion में जब हम एक किलो, वन के जी उस सॉलिड को लिक्विड में बदलते हैं उसको हम कहते हैं Latent Heat of fusion. मतलब छुपी हुई गर्मी की वजह से भी हमारी सॉलिड लिक्विड में बदल जाती है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारी पहली अलग से एनर्जी जो मिलती है और कन्वर्ट कर देती है दूसरे स्टेट में, ठीक है। अब हम दूसरी Latent Heat के बारे में बात करेंगे। सो दूसरे Latent Heat हम क्या समझेंगे? हम समझेंगे जब लिक्विड से गैस में बदलता है तो उस Latent Heat, उस छुपी हुई हीट का नाम हम पढ़ते हैं, वो है Latent Heat of Vaporization. हमने जो भाप बनाया था ना, बस वही है ये वेपर, ठीक है। तो ये लिक्विड से गैस में कन-, कन्वर्ट कर देती है, बदल देती है। तो ऐसी छुपी हुई एनर्जी, उसकी वजह से, उस एनर्जी, उस हिम्मत, उस ताकत की वजह से जब वो वन केजी, एक किलो लिक्विड को कन्वर्ट कर देती है गैसियस स्टेट में, तो उसको हम कहते हैं latent heat ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। आगे सबको समझ में? तो चलो एक और एग्जांपल से मैं समझाती हूँ। जैसे हमने एक गैस स्टोव पे यहाँ पे हम हीट कर दे रहे हैं, एक हमने बाउल रखा जिसमें हमने पानी रखा हुआ है उबलने के लिए, ठीक है। तो अब क्या होता है, वो पानी उबल रहा है, वो वाटर वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। तो कभी कभार ना हम प्लेट से उसको ढक देते हैं, कवर कर देते हैं, और कभी कभार हम जब प्लेट को उठाते हैं देखने के लिए कि पानी बचा है कि नहीं, कभी कभार हम प्लेट को अपने हाथों से उठाते भी हैं, तो वो जो भाप निकल कर आ रही होती है, भाप कौन सी, जो पानी को गैस में बदल देती है, तो वो भाप ना कई बार हमारे हाथ को टच हो जाती है और हमें कहते हैं कि गरम-गरम लग गया, हमारा हाथ ना बर्न हो गया, हमारा हाथ जल गया क्योंकि गरम-गरम भाप लग गई हमें। और अगर वही उसी टेम्परेचर का अगर हम पानी लेंगे तब हमें उतनी जलन नहीं होगी जितनी हमारी वाटर वेपर को, भाप को, स्टीम को हाथ लगाने में जो हमें जलन होगी। वो क्यों हो रही है? वो इसकी वजह से हो रही है क्योंकि जो स्टीम है उसमें एनर्जी छुप गई है, उसके पास ज्यादा हीट एनर्जी है क्योंकि उसने स्टीम में अपने आप को बदल लिया है, उसने लिक्विड को स्टीम में बदल लिया है। और स्टीम के पास अभी हमने पढ़ा है ज्यादा एनर्जी होती है, तो वो एनर्जी या हीट की वजह से हमें हमारी बॉडी पे, हमारे हाथ पे बर्न्स हो सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर 373 केल्विन मतलब 100 डिग्री सेल्सियस का स्टीम है, भाप है, या फिर उसी का हमारा पानी है, तो कौन सा ज्यादा हमें बर्न करेगा? हमारे को बर्न करेगा स्टीम, ठीक है, क्योंकि उसके पास है हिडन हीट, हिडन एनर्जी, ठीक है। आगे सबको समझ में? तो अभी तक हमने सॉलिड लिक्विड गैस पढ़ा है, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, गैस से लिक्विड और गैस से सॉलिड। चलो अब हम आगे चलते हैं, अब हम पढ़ते हैं और भी टॉपिक, क्योंकि अभी हमें सॉलिड को गैस में भी तो कन्वर्ट करना है।
ठीक है, तो अब हम बिना लिक्विड में कन्वर्ट करें सॉलिड को गैस में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो चलो, आप सबने नैप्थलीन बॉल्स तो देखी ही होंगी, वाइट कलर की होती हैं, छोटी-छोटी होती हैं, हमारे घरों में रखी जाती है क्योंकि कुछ कीड़े ना आए, हमारे कपड़ों को प्रोटेक्ट करती हैं। तो जब आप वो अपने बेड में स्टोर करते हो, कहीं पे भी स्टोर करते हो, तो उसको जब आप ओपन करते हो तो आपको ना फ्रेगनेंस आती है, स्मेल आती है कभी-कभार उसकी, मतलब वो बिना लिक्विड में कन्वर्ट हुए उस वो गैस में कन्वर्ट हो गई है, तभी वो डिफ्यूजन की वजह से उसके पार्टिकल्स गैस में मिक्स हो गए हैं। ठीक है, तो इसको हम कहेंगे Sublimation. जब कोई भी सब्सटेंस सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो जाए विदाउट चेंजिंग इनटू लिक्विड, उसको हम बोलते हैं, इस प्रोसेस को Sublimation. जैसे हमने मेल्टिंग पढ़ा, देन हमने बॉइलिंग पढ़ा, हमने और भी प्रोसेस पढ़े, तो इस वजह से Condesation पढ़ा, तो अब ये हमारा है सॉलिड से गैस जो बिना लिक्विड में कन्वर्ट हुए डायरेक्ट हमारा गैस में कन्वर्ट हो रहा है। ठीक है, अब ये आ गया सबको समझ में। ठीक है, तो अब कभी-कभार हमारा गैस से सॉलिड में भी कन्वर्ट होता है। ठीक है, उस प्रोसेस को हम कहते हैं, ये हमारा एक प्रोसेस हो गया। अब हम दूसरा प्रोसेस पढ़ेंगे, जब सॉलिड से हम कन्वर्ट करा रहे हैं गैस में, गैस में उसको हम बोलेंगे Sublimation. अब हम गैस को सॉलिड में कन्वर्ट करा रहे हैं, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे डिपोजिशन। सो डिपोजिशन एक ऐसा प्रोसेस है जहां पे गैस कन्वर्ट हो रही है सॉलिड में बिना लिक्विड में कन्वर्ट हुए, लिक्विड में वो कन्वर्ट नहीं होती है। ठीक है, तो ये हमारा आ गया है डिपोजिशन। ठीक है, तो ये तो हमें समझ में आ गया, हमने सारे मैटर को कन्वर्ट कर दिया, सॉलिड को लिक्विड में, लिक्विड को गैस में, फिर दोबारा गैस को लिक्विड में, गैस को हमारे सॉलिड में भी कन्वर्ट किया। ठीक है, तो ये तो हमारे कन्वर्जन हो गए हैं। ठीक है, तो जो हमारे पार्टिकल्स हैं ना वो वैसे ही रहते हैं, उनमें कुछ बदलाव नहीं होता है, हमारा जितना भी मैटर है वो वैसा ही बनता है, ना ही हम उसको बनाते हैं ना ही हम इसको खराब कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं। ठीक है, तो यहां से हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बनकर आ गया है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, ठीक है। तो ये टॉपिक हमारा, अ, कहता है कि जो हम मैटर को ना ही हम बना सकते हैं ना ही हम तोड़ सकते हैं। Matter can neither be created nor be destroyed. जब भी कोई भी केमिकल रिएक्शन होती है तो जितना मैटर हमारा होता है उतना ही रहता है। जैसे मैं एक आपको रिएक्शन लिख देती हूँ, जब मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है तो हमारा मैग्नीशियम ऑक्साइड बना है। तो जितना हमारा, अ, रिएक्टेंट है उतने ही हमारे प्रोडक्ट ही बनेंगे, ना ज्यादा ना ही कम, ठीक है। जितना हमारा मास का रिएक्टेंट साइड है वही हमारा प्रोडक्ट साइड भी रहेगा, बस हमें उसको, अ, बैलेंस करने की जरूरत होती है। जहाँ पे दो एटम हमारे ऑक्सीजन के हैं तो हम इसको बैलेंस कर देंगे, तो हमारे दो मैग्नीशियम, यहाँ पे हमारे दो ऑक्सीजन और दो मैग्नीशियम और दो ऑक्सीजन। तो ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, matter can neither be created nor be destroyed. तो अभी तक हमने समझा है टेम्परेचर के बारे में कि हमने, अ, टेम्परेचर को यूज करते हुए कभी-कभार हमने टेम्परेचर को बढ़ाया, कभी-कभार हमने टेम्परेचर को कम किया, ठीक है। अब हमने दूसरा टॉपिक पढ़ना है जहां पे हम Pressure को चेंज करेंगे, ठीक है, effect of change of Pressure. तो अभी तक हमने टेम्परेचर को बढ़ाया और कम किया और हमने, अ, मैटर को एक सॉलिड को दूसरे लिक्विड में करा, एक मैटर को दूसरे मैटर में हमने म-, कन्वर्ट किया। अब हम Pressure को चेंज करेंगे, उस Pressure को चेंज करेंगे तो उसके पार्टिकल्स भी या तो दूर दूर जाएंगे या फिर पास पास आएंगे, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम दोबारा लिख लेते हैं यहाँ पे सॉलिड लिक्विड गैस, और सबसे पहले हम कन्वर्ट करने वाले हैं गैस को लिक्विड में। तो लिख लीजिए सब, हमारा पहला पार्ट जब हम Pressure को चेंज कर रहे हैं गैस टू लिक्विड, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, गैस में तो दूर दूर है सारे पार्टिकल्स, ठीक है, हमें लिक्विड में करना है, मतलब थोड़े से पास करने हैं हमें पार्टिकल्स, मतलब उनके बीच में स्पेस हमें कम करना है। मतलब हम क्या करेंगे, हम Pressure को लगाएंगे उन तरफ पार्टिकल्स में, तभी वो आपस में जुड़ेंगे और साथ में आएंगे और स्पेस कम हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ लिख लीजिए, हमें गैस को लिक्विफाई करना है, ठीक है। सो आप सब लिख सकते हैं gases can be liquefied. हम लिक्विफाई कर सकते हैं, लिक्विड में कर सकते हैं अगर हम क्या करें, Pressure को लगाएंगे, बाय अप्लाइंग Pressure. ठीक है, तो ये तो हमें पता चल गया कि हम Pressure लगाएंगे तो सारे पार्टिकल्स पास-पास आ जाएंगे, लेकिन Pressure के लगाने के साथ-साथ हमें टेम्परेचर को क्या करना है, जो हम पढ़ चुके हैं पहले ही, कूल डाउन करना है ना। कूल डाउन का मतलब है हमें टेम्परेचर को कम करना है, रिड्यूस करना है। ठीक है, तो हमने टेम्परेचर को कम कर दिया, Pressure को लगाया है, Pressure बढ़ा है, टेम्परेचर कम हुआ है, जिसकी वजह से वो कंप्रेस हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, पास आ जाएंगे सारे पार्टिकल्स और हमारा जो गैस है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक हमारा पॉइंट बन गया है और मैं थोड़ा सा आपको एग्जाम्पल वे में भी समझा देती हूँ। जैसे सबने सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड तो देखा ही होगा, ठीक है, उस solid carbon dioxide, carbon dioxide तो एक गैस है, है ना, सॉलिड CO2 ये तो एक गैस है, लेकिन मैंने इसके साथ वर्ड सॉलिड क्यों लगाया है, क्योंकि हम इस गैस को इतना ज्यादा Pressure देते हैं, इतना ज्यादा Pressure देते हैं कि हम ना उसको सॉलिड में बदल देते हैं। इतना ज्यादा Pressure देते हैं और इतना कम टेम्परेचर में उसको हमें स्टोर करके रखना पड़ता है ताकि वो सॉलिड ही रहे। और जैसे ही हमने उसको नॉर्मल टेम्परेचर में लेकर आए, रूम टेम्परेचर में लेकर आए, तो क्या हो गया, तो वो दोबारा गैस में बदल गया। तो हमें दोनों बातों का ना ध्यान रखना होता है कि हमें एक तो Pressure को हाई रखना होता है, लिख लीजिए सब, high pressure and lower temperature. हमें टेम्परेचर को भी कम करना पड़ता है, इसी वजह से क्या होता है, वो कन्वर्ट हो जाते हैं सॉलिड में। ठीक है, और जैसे ही हमने टेम्परेचर को बढ़ा दिया या उसको नॉर्मल टेम्परेचर में ले आए तो वो बन जाएंगे दोबारा गैस। ठीक है, तो हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को ना ड्राई आइस भी बोलते हैं। ठीक है, आगे सबको समझ में? ओके, तो चलो अभी तक हमने ये सारी चीजें पढ़ी हैं, अभी तक हमने Pressure के बारे में भी पढ़ लिया, टेम्परेचर के बारे में भी पढ़ लिया। अभी तक हमने दो चीजें नहीं समझी हैं। एक आपने बॉइलिंग समझा है, ठीक है, जहां पे हमारा लिक्विड बॉयल होना शुरू होता है हमारे एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ताकि वो गैस में बदल जाए।
एक आपने वर्ड सुना होगा Evaporation. Evaporation कहाँ पे होता है? ये भी वैसा ही है, लिक्विड हमारा गैस में बदलता है, बॉइलिंग में भी यही होता है, लेकिन थोड़ा डिफरेंस आ जाता है। बॉइलिंग में ना एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में होता है, ठीक है, और Evaporation में ना सबसे पहले क्या होता है, ऊपर ऊपर सरफेस पे जो पानी होता है ना वही गर्म होके गैस में बदल जाता है, और बॉइलिंग में बल्क पूरा का पूरा पानी ही बदल जाता है गैस। तो चलो हम सबसे पहले Evaporation को भी समझते हैं। Evaporation में भी इतना तो समझ में आ गया कि लिक्विड से गैस में बदलता है, लेकिन ऐसे टेम्परेचर में बदलता है जो उसके Boiling Point से थोड़ा सा कम हो। हमें सारा लिक्विड ही बदल रहे हैं, हम जो ऊपर ऊपर जो लिक्विड रखा होता है उसको ही हम बदल रहे हैं, उसको हम बोलेंगे Evaporation. चलो थोड़ा सा और एग्जांपल देके पढ़ाती हूँ। जैसे ये है हमारा सी, समुंदर, ठीक है, और हमारा होता है सन, ठीक है। तो सन जो होता है, जैसे सन की हमारी रोशनी आती है, किरणें होती हैं, तो वो सन की किरणें क्या करती हैं, जो हमारा पानी है समुंदर का, वो ऊपर ऊपर वाला पानी, ऐसा तो नहीं है ना सबसे नीचे वाले पानी को वो गर्माहट देती है, उसकी रोशनी सबसे ऊपर वाले पानी पर जाती है और वो कम ही टेम्परेचर पे चली जाती है, 25 डिग्री, 30 डिग्री, 40 डिग्री, उसी में ही ये पानी कन्वर्ट हो जाता है और गैस में बन जाता है, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे Evaporation, ठीक है। जब Boiling Point से कम टेम्परेचर में ऊपर ऊपर वाला सरफेस वाला पानी कन्वर्ट हो जाएगा गैस में, उसको हम बोलेंगे Evaporation, ठीक है। अब ये गर्म होने के लिए, अब ये गैस में बदलने के लिए भी कुछ इसके फीचर्स होते हैं, कुछ उसके फैक्टर्स होते हैं जिनका हमें ध्यान रखना पड़ता है, तभी वो अच्छे से इवेपोरेट होंगे। चलो नेक्स्ट टॉपिक हम सब लिखते हैं, factors affecting the rate of evaporation, कि कितनी जल्दी वो पानी इवेपोरेट होगा और गैस में बदलेगा या कितनी लेट होगा। तो कितनी लेट होगा उसके भी फैक्टर्स हैं और कितनी जल्दी होगा उसके भी फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हम फैक्टर पढ़ते हैं, जितना ओपन, जितना खुला हुआ एरिया में हम पानी रखेंगे उतनी जल्दी वो इवेपोरेट हो जाएगा। सरफेस एरिया मतलब उस चीज का, जैसे हमने गीले हुए कपड़े, हमने जब धोकर कपड़े लाते हैं उसको हमने खुले एरिया में अच्छे से फैला के उसको हमने बाहर धूप में लगा दिया, ठीक है, तो मतलब अच्छे से उसको पानी इवैप मिल रहा है, तो वो सारे के सारे पानी जो उस कपड़े में है वो जल्दी से सन के थ्रू वो इवेपोरेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सरफेस एरिया। तो आप यहाँ लिख सकते हो रेट ऑफ Evaporation, उतना जल्दी वो Evaporation बढ़ जाएगा, rate of evaporation इंक्रीजेस, बढ़ेगा जब सरफेस एरिया बढ़ेगा। Okay, increases when surface area increases. ठीक है, तो ये हमारा लिक्विड का जब हमारे सरफेस एरिया हम उसको अच्छे से देंगे तो हमारा अच्छे से वो कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं दूसरे फैक्टर की तरफ। दूसरा हमारा पॉइंट आता है टेम्परेचर, क्योंकि मैंने अभी सन का नाम लिया था। सन जो है वो गर्माहट देगा, टेम्परेचर को बढ़ाएगा। जितनी ज्यादा धूप होती है, हम बोलते हैं ना आज धूप निकली है तो आज हमारे कपड़े जल्दी से सूख जाएँगे, तो वो धूप जो मिल रही है वो टेम्परेचर बढ़ा रही है, तो रेट ऑफ Evaporation क्या होगा, बढ़ जाएगा जब हमारी टेम्परेचर ज्यादा होगा। तो सब लिख लीजिए, रेट ऑफ Evaporation इंक्रीजेस, ठीक है, बढ़ेगी जब हमारा टेम्परेचर भी बढ़ेगा। टेम्परेचर कहाँ से बढ़ रहा है, धूप से बढ़ रहा है, सो हमारी Evaporation भी उतनी जल्दी जल्दी हो जाएगी। ठीक है, चलें अब तीसरे की तरफ। तो थर्ड अब हम पढ़ने वाले हैं ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी का मतलब होता है कि जितना वाटर वेपर, जितना भाप है हमारे टेम्परेचर में, जब ऑलरेडी बहुत सारा भाप होगा, ऑलरेडी बहुत सारा वाटर वेपर हमारे एयर में प्रेजेंट होगा, तो उसको और दोबारा लिक्विड को भाप में बनाने के लिए और ज्यादा टाइम लगेगा। तो जब बारिशों का मौसम चलता है तो उतना वाटर वेपर हमारे एयर में बहुत मौजूद होता है, तो उसको और लिक्विड को गैस में बदलने के लिए बहुत मेहनत लगती है, बहुत टाइम लगता है। तो हमें ह्यूमिडिटी को कम रखना होगा। अगर जब ह्यूमिडिटी कम रहेगी तभी रेट ऑफ Evaporation बढ़ेगा। तो आप लिख लीजिए, decrease in humidity increases the rate of Evaporation. ठीक है, तो जब हमारी वाटर वेपर हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे एरिया में जब बहुत कम होंगे वाटर वेपर, तो वो और अपनी तरफ ले सकता है और वो इवेपोरेट कर सकता है। ठीक है, तो ये तो हम, हमारे तीन हो गए। अब चलते हैं फोर्थ, जो आखिरी है, वो है हमारे जितनी हवा चलेगी, जैसे जैसे टेम्परेचर भी बढ़ता है ना, और उसी तरीके से अगर हवा भी बहुत जोर से चलेगी, जैसे हम उसी गीले कपड़े को फैन की स्पीड के नीचे, पंखे के नीचे अगर हम रख देंगे, तब भी हमारा जो गीले कपड़े हैं वो आसानी से गैस में, वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो जितनी विंड स्पीड ज्यादा होगी उतना ही हमारा रेट ऑफ Evaporation भी बढ़ेगा। तो इंक्रीजेस, अगर बढ़ेगी हमारी विंड स्पीड तो हमारी Evaporation का भी रेट जो है वो भी बढ़ जाएगा।
ठीक है, तो ये तो हो गए हमारे Evaporation कि कितनी जल्दी हो सकते हैं, सरफेस एरिया, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और विंड स्पीड। ठीक है, तो कभी-कभार क्या होता है जब ये Evaporation होती है, आई, आई होप सबको पता होगा, जैसे हम नेल पेंट रिमूवर बहुत ठंडा ठंडा लगता है जब हम उसको हमारे हाथों में लगा लेते हैं। ठीक है, जब हम नेल पॉलिश को हटाने के लिए एसीटोन या नेल पेंट रिमूवर का काम करते हैं तो हमारे वो तो लिक्विड होता है, ठीक है, वो एकदम से ही उड़ जाता है। उड़ जाता है मतलब कहाँ उड़ जाता है, वो गैस में बदल जाता है। वो गैस में बदल जाता है तो जब हमारे हाथ में वो लिक्विड लगता है तो इंस्टेंटली जब वो गैस में बदल जाता है तो ना वो ठंडाहट देता है, हमारा हाथ को ना कूल करता है। तो इसको हम कहते हैं that Evaporation की वजह से हमें ठंडक भी मिल रही है। Evaporation कॉजेस कूलिंग। ठीक है, वो क्यों होता है? क्योंकि जो हमारा लिक्विड है उसने हमारे आसपास से एनर्जी ले ली है अपनी तरफ। ठीक है, क्यों, क्यों, क्यों एनर्जी ली है? क्योंकि उसको गैस में बदलना है, उसको एनर्जी चाहिए ना, ताकत चाहिए ताकि सारे पार्टिकल्स उसके दूर दूर जाएँ। तो उसने वो जो एनर्जी ले ली है उस एनर्जी की वजह से हमारा एटमॉस्फेयर थोड़ा ठंडा हो जाता है और इस वजह से हमें ठंडाहट फील होता है। ठीक है, सो आई होप कि आज का टॉपिक सबको समझ में आ गया, कैसे हमने सॉलिड को लिक्विड में बदला, लिक्विड को गैस में बदला, फिर दोबारा गैस से लिक्विड में आए, गैस से सॉलिड में आए और गैस से सॉलिड और सॉलिड से गैस। ठीक है, तो आज के टॉपिक में आई होप सबको समझ में आ गया होगा change of state of matter. Thank you so much everyone.